हलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हमारी बग्या दोस्तों आप देखी रहे हैं कि कितने सुंदर सुंदर जो हॉली होक के फूल है वो यहाँ पर खिल रहे हैं हमारे बगीचे में तो इन हॉली होक्स को किस तरीके से मैंने तैयार किया क्या क्या देख बाल इनकी कर रहा हूँ और कब आप इनको लगा सकते हैं सीट से किस परकार से जर्मिनेक हो सकता है तो पूरी जानकारी आज के वीडियो में देने वाला हूँ तो चलिए देखते हैं आज का ये वीडियो हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त असीमनंद और आप देख रही हैं आपका अपना यूटुब चैनल हमारी बग्या दोस्तो आज सुबह सुबह मैं अपने छट पर आ गया हूँ और इसमें जो है मार्च महिने का लास्ट वीक चल रहा है और ऐसे में आप देखी सकते हैं कि हमारे गायन का जो नजरा है कितना ही खुबसूरत सुबह सुबह ये लग रहा है जिधर भी मैं देखूं हर तरब जो है कलरफुल फूल आपको नजर आएंगे और ये एक ऐसा फेज है जिस समय की सरदिया लगबग लगबग जा चुकी है बस थोड़ी थोड़ी ठंड बची है और ऐसे में भी जो सरदियों के फूल है वो लगातार खिल रहे हैं और साथी साथ जो गर्मियों के फूल है वो भी कुछ-कुछ जो है अब हमारे बगीचे में होने लगी है गुड़ल की शुरूबात भी इस समय होने लगी है और बहुत सारे जो देसी पिटुनिया है वो भी लगातार ब्लूमिंक कर रहे है लेकिन दोस्तों आज का जो वीडियो है वो मैं इन सब तीजों पर नहीं करने वाला हूँ आज का जो वीडियो है वो मैं खास्तोर से करने वाला हूँ हॉली होक्स के उपर या दोस्तों हॉली होक्स के फूल जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद है और बहुत सारे लोग जो है उसे question भी पूछते हैं कि इसको कैसे लगाया जाता है कब लगाया जाता है क्या दिखभल करें कि hollyhocks में जो है बहुत अच्छे लार्स हमारे आए तो दोस्तों आप देखी सकती हैं कि इस समय जबकि अंतिम दौर पर है मार्च का मेना तो इसमें पूरी तरह से blooming करें hollyhocks के पौदी और फूलो से अगर मैं दिखाऊ तो उपर से नीचे तक पूरा का पूरा जो पौदा है भर चुका है और केवल यही नहीं कि इसके बाद भी जो है कितने सारे जो birds लगातार इसमें बन रहे हैं कितनी सारी कविया और भी है जो की अभी इसमें खिलेगी इसका हुट लग यह है कि यह लगातार अभी भी जो है flowering करती रहेगी और इसमें जो है अभी भी दो धाई मैने तक फूल इसी तरीके से बने वे रहेंगे दोस्तों holly hawk एक ऐसा पौदा जो की बहुत ही आसानी से हो जाता है और बहुत हाइट भी इसकी हो जाती है नीचे से लेकर के उपर तक और जितनी हाइट यह बढ़ाता जाता है तो उतनी ही ज़्यादा जो flowering है यह करता जाता है इसमें बहुत सारे color option आपको मिल जाएंगे इसमें अगर मैं दिखाओं तो मेरे पास यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यह वाला जो है कुछ light pink है उसके बाद इस से थोड़े से dark में इधर यह वाला जो पौदा है यह आता है और अगर मैं इधर दिखाओं तो इधर वा है कि यह जो है पूरी तरह से red है और red होने के बाद जो काफी अच्छा लग रहा है और यहाँ पर फिर pink वाला और इधर वाला जो है आप देख पा रहे होंगे कि यह बहुत ही ज़्यादा मतलब red से भी ज़्यादा dark color यह हो गया है तो color change होता रहता है अलग-अलग color के यहाँ मिरे पास आया है और इसमें भी flooring की बहुत अच्छी शुरुवात हो चुकी है इसके seed से दोस्तों आप इसको बहुत ही आसाली से grow कर सकते हैं और market में भी आपको यह seed मिल जाएंगे और चाहे तो अपने पुराने पौदों से भी आप seed collect कर सकते हैं दोस्तों अगर क सकते हैं दोस्तों इसको लगाने का जो best time होता है वो होता है September का September October में इसकी seedling आप कर सकते हैं तो seed सबसे पहले मैं दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको लेना है दोस्तों आपसे एक मेने के बाद इसके seed को आप collect करना शुरू कर सकते हैं या पंदा दिन में भी जो है वो कई कई जो है सूखने भी लगे हैं क्योंकि नीचे वाले जो फूल है वो सूखते रहते हैं उपर की blooming होती रहती है तो इस तरह से यह जो पूल है यह जब सूख जाते हैं तो नीचे आप देख सकते हैं कि यह जो है एरिया नीचे का तो यही इसके seed होते हैं मैं आपको यहां से अगर दिखाऊं, तो यह का Seat Pot होता है, तो इसी के अंदर बीज होते हैं, लेकिन यह फूल जह पूरी तिरे से सूख जाए, तो यह अंदर का जो Seat Pot है, यह बिल्कुल सुखा हुआ मिलेगा आपको और इसी के अंदर जो है आपको यह बीज मिलेंगे, तो इस से जो ह आप बीजों को लगा सकते हैं बहुत ही बढ़िया इससे हो जाएगा और आपको कहीं और जाने की जरुदत नहीं है बस इसी को आप रख ले लेकिन थोड़ा सा वेट करें ये जो हरारापन है ये चला जाना चाहिए और ये सूप जाना चाहिए तो उसी बीज को आप कलिक करके डख सकते हैं दोस्तों हॉली हॉक के पूलो के बीज को शुरू में जब आप लगाए तो किसी पॉर्ट में लगा सकते हैं जिसके की गहराई कम हो चार इंच की गहराई तक वाले जो पॉर्ट है उसको आप ले सकते हैं और उस part में एक भाग रेता एक भाग مिट्टी और एक भाग जो है आप मिला दे और कोको पीड ना हो तो जो रेता होता है उसी को आप मिला सकते हैं और इन तीनों का mixer अइक अधिकी बहुत ज्यादा वुलगुरापन आ जाता है तो ऐसे में इस spot में बहुत अच्छे से germination हो जाता है तो September के last week में या October के first में या पूरे October में भी आप जो है कभी भी इसके seedling कर सकते हैं और seedling करने के बाद उसमें से आप देखेंगे कि 15 दिन के अंदर जो है वो पौधे काफी अच्छे बड़े हो गए हैं तो उसके बाद उसको निकाल करके आप सीदे सीदे जो कौफी की कप होती है तो इस तरह के कप में आप transplant कर सकते हैं जो भी disposal है उसमें transplant कर सकते हैं और उसमें इस बात का क्याल रखें कि disposal में जो है 3-4 hole जरूर आप दे ताकि जो है उसमें drainage अच्छा बना रहे है पानी का और साथी साथ जो उसमें soil त्यार करनी है वो soil भी जो है जिस तरह से मैंने आपको कहा कि रेता हो और मिट्टी हो और बाकी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट तो तीनों को बराबर लेकर के उसमें आप transplant कर दे उसी में ही इन पौदों को जो है आप लगवख 25 दिन या 30 दिन रहने दे और उसके बाद चाहे तो आप इसको निकाल करके 8 इंच या 10 इंच या 12 इंच जैसा भी आपके पास pot size हो उसमें लगा सकते हैं तो इस तरह के pot में जो है ये चल जाते हैं ऐसा नहीं है कि छोटे pot में नहीं चलेगा ये छोटे pot में भी मेरे पास है तो इसमें भी चल रहे हैं लेकिन pot दोस्तो जितना बड़ा होगा तो पौधा भी उतना जादा healthy आपको नजर आएगा और उसमें flowering भी बहुत जादा हो सब लगे हुए हैं तो इसमें आला कि permanent plant भी एक एक लगा हुआ है लेकिन उसी में हमने जो है इसके seedling कर दी थी seedling तो नहीं seedling से जो है पहले पौधा तैयार कर लिया था और बाद में जो है पौधे को shift किया था तो दिखिए अब कितना अच्छा लग रहा है कि एक ही गेर लिया है और इसमें flower से पूरी तरीके से भरा हुआ है यह पौधा दूस्तों पूरे सालों साल भी चल जाता है लेकिन जब बरसात का सीजन है उस समय थोड़ी flowering यह कम कर देता है लेकिन लगातार फिर भी कुछना कुछ आते रहते हैं और जैसे ही जो सर्दी का मौसम ह होता है तो ऐसे ही जर्मिनेट होना शुरू होता है और गर्मी के शुरूबात में ही यानि कि जब जनवरी का महिना चला जाता है तो फेबरी मार्च में जो है यह flowering करना शुरू कर देता है दोस्तों इसमें जो है अच्छी flowering लेने के लिए आप बीच बीच में चाहे तो जो वर्मी कमपोस्ट है वो उपर उपर से देख सकते हैं दोस्तों इसमें अच्छी flowering लेने के लिए जो वर्मी कमपोस्ट है या गोबर की खाद है बीच बीच में उपर की लेयर में आप दे सकते हैं और अगर लिक्विट पर्टिलाइजर का यूज करना चाहते हैं तो ज आप कर सकते हैं तो इसका यूज जो है बीज बीश में आप करते रहेंगे हर हफते एक बार तो आप देखेंगे कि पौध है जो है बहुत ज़्यादा ग्रोथ ले रहा है और बहुत इची फ्लावरिंग इसमें हो रही है और इसके फ्लावर्स जो है टीके भी रहते हैं ऐसा भींडी के पौधे के जसे होते हैं देखने में भी और इसके पत्ते भी वैसे होते हैं और इसमें जो है अगर हम थोड़ा साल लापरवाई से इसको छोड़ दे तो कई बार जो कीडे मकुरों का टेक है वो इसके पत्तों में हमें दिखाई देता है तो इसमें जो है बीज में 15-20 दिन में एक बार इसका चल्काप कर देंगे तो पौदे के पत्ते बिलकुल स्वस्त रहेंगे बाकी कोई खास बिमारी इसमें दूसरी लगती नहीं है बहुत ईजी ग्रोइंग है और मौसम का असर इस पर बहुत ही कम होता है जब पौदे प्रोड़े से बड़े होने दिखाई देगा तो दोस्तों बिलकुल देल ना कीजी अगर ये पौदा आपको नरसरी में भी मिल जाए तो वहां से ले लिजे क्योंकि इसी से जो सीड है वो आपके त्यार हो जाएंगे और अगर किसी के घर में आपने देखा है तो वहां से भी इसके सीड्स को आप कलेक कर ले ताकि नेक्स टाइम जो है आपके घर में भी ये वाले पूल पूरी तरीके से भर जाए तो उमीद है दोस्तों आज का जो ये वीडियो है आपको कापी अच्छा लगा होगा और आप भी अपने घर में इस तरह के जो हॉली होक्स के पौदी है उनको अवश्य होते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए दीजिए विदा और देखते रहिए हमारी बग्या नमस्कार